हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा Lumpy Skin Disease के बारे में। बहुत से ऐसे जो मेरे मित्र हैं उन्होंने बहुत से मेरे पास मैसेज किए थे कि सर जो ये Lumpy Skin Disease है इसके बारे में हमें बताएं कि इसका ट्रीटमेंट बताएं, इसमें कौन से ऐसे इंजेक्शन लगाएं ताकि हमारे पशुओं वो ठीक हो जाएं और ये बीमारी बहुत ज़्यादा इस क्षेत्र में फैल रही है। अब ये अलग अलग क्षेत्रों की अलग अलग बीमारी है। जैसे Lumpy Skin Disease के बारे में आपको क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए, बड़े पशु में इसकी डोज क्या है, छोटे पशु में इसकी क्या डोज है, इसके बारे में और क्या इसके सिम्टम्स हैं, इसके बारे में इस वीडियो में आपको डिटेल से बताया जाएगा। यदि अभी आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जो लाल वाला बटन आपको दिख रहा है उसको दबाएं और साथ ही साथ आप बेल आइकन को भी दबाएं और उसमें आल वाला ऑप्शन दबाएं ताकि भविष्य में आने वाली हर प्रकार की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। अब देखो, जो ये मेरी टेबल के ऊपर आपको ट्रीटमेंट देख रहा है ये Lumpy Skin Disease का ही ट्रीटमेंट है। लेकिन मैं आपको सबसे पहले तो मैं आपको जो Lumpy Skin Disease है इसके अंतर्गत सिम्टम्स क्या होते हैं, यानी इसमें पशुओं के क्या क्या सिम्टम्स लक्षण आपको दिखाई दें तब आप माने कि इसके अंतर्गत ये डिजीज़ है। तो इसमें क्या है कि पशुओं के शरीर के ऊपर क्या है कि दाने हो जाते हैं और जगह जगह पर दाने हो जाते हैं और बॉडी में चकते भी हो जाते हैं सिक्के के आकार के। कई बार तो ऐसे कान के पास, ईयर के पास या नज़दीक टांगों में और पूरी बॉडी के अंतर्गत ये जो चकते हैं ये फैल जाते हैं और गांठें सी बन जाती हैं, यानी गांठें सी बन जाती हैं पूरी बॉडी के अंतर्गत, जिससे क्या है कि पशुओं के पूरा शरीर क्या है कि धीरे धीरे सूजन भी आ जाती है उस पशु में। कई पशु ऐसे होते हैं जिसके अंदर स्वेलिंग आ जाती है, स्वेलिंग से आपका पशु है वो खाना पीना कम कर देता है और स्वेलिंग आने के बाद में उसमें दर्द भी महसूस करने लग जाता है आपका पशु। और यदि आपको जैसे मेल कैटेगरी में है तो वहाँ टेस्टिस पर भी सूजन आ जाती है, तो उस पशु को चलने में फिरने में दिक्कत आती है। ऐसे इस तरह के सिम्टम्स क्या हैं कि यानी मेन सिम्टम्स ही हैं कि उनकी बॉडी के ऊपर छोटे छोटे गांठों के आकार के पूरी बॉडी के अंतर्गत जो दाने उभर आते हैं, ये जो है इनके मेन सिम्टम्स हैं। अब इनके सिम्टम्स क्या का ट्रीटमेंट क्या करना चाहिए, ट्रीटमेंट के तौर पर मैं आपको बताऊं तो सबसे पहले इसमें इंजेक्शन लगाते हैं हम एंटीबायोटिक। एंटीबायोटिक भी इंजेक्शन कैसे, जैसे ब्रॉड स्पेक्ट्रम जो ग्राम जो नेगेटिव हो ग्राम पॉजिटिव जो बैक्टीरिया है उन पर काम करे। जिस प्रकार से हम इसमें इंजेक्शन लेते हैं हम Ceftriaxone, जिस प्रकार से इंटासेप चार ग्राम, यदि आपका पशु बड़ा है, बड़े का मतलब है कि जिसका बॉडी वेट 400 से 500 केजी बॉडी वेट है, उसे हम इंटासेप एंटीबायोटिक है Ceftriaxone, ये इंजेक्शन यानी Ceftriaxone साल्ट वाली कोई सा भी इंजेक्शन हो जिसका ब्रांड नेम जिस प्रकार से इसका नाम है इंटासेप, ये आप यूज़ में ले सकते हैं। यदि छोटे हैं जैसे काल्प हैं जिनका बॉडी वेट कम है तो उसमें जैसे Ceftriaxone है जिस प्रकार से मेनकाइंड का है सेफ्टी फोर्स 500 सौ एम जी, ये आप यूज़ में ले सकते हैं। भेड़ बकरियों के अंतर्गत भी ये 500 सौ एम जी, यदि छोटे बछड़े हैं उनमें एक ग्राम या 500 सौ एम जी आप यूज़ में ले सकते हैं एंटीबायोटिक के तौर पर। और फिर हमें लेना है इसके अंतर्गत C P M. C P M के तौर पर हम लेते हैं जैसे कैडिस क्लोरफेनिरामाइन मेलेट के तौर पर कोई सा भी इंजेक्शन यूज़ में ले सकते हैं जिसके अंतर्गत साल्ट ये। वैसे क्लोरफेनिरामाइन मेलेट के बारे में मेरे चैनल पर एक वीडियो भी बनाया हुआ है, वो भी आप जाकर के देख सकते हैं। इसकी डोज बड़े पशुओं में, बड़े पशुओं का मतलब है कि जिसकी बॉडी वेट 400 से 500 केजी बॉडी वेट है उसमें हम 10 एम एल इंट्रामस्कुलर, और भेड़ बकरियों के अंतर्गत इसकी डोज होती है 3 एम एल इंट्रामस्कुलर, और जो बछड़े हैं उनमें 5 एम एल इंट्रामस्कुलर ये इंजेक्शन भी लगाना है। और साथ ही साथ आपको इंजेक्शन यूज में लेना है आइसोफ्लूड, जिसके अंतर्गत साल्टो Isoflupredone acetate. Isoflupredone injection क्या काम करता है इसके बारे में मेरे चैनल पर एक डिटेल से वीडियो बनाई हुई है, वो भी आप जाकर के देख सकते हैं। ये इंजेक्शन भी आपको यूज में लेना है। बड़ा पशु है तो 5 से 10 एम एल और छोटे पशु हैं उनमें आप 2 से 3 एम एल इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन लगाना। इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन कैसे लगाया जाता है वो भी मेरे चैनल पर वीडियो बनाया हुआ है, यानी मांस के अंदर। और एक इंजेक्शन लेना आपको Levamisole, जिसके अंतर्गत साल्टो Levamisole, ये इंजेक्शन जिससे 15 एम एल, इसकी वैसे डोज होती है 1 एम एल पर 30 के जी बॉडी वेट, सबकट इंजेक्शन लगता है जो Levamisole इंजेक्शन आता है ये। जैसे यदि आपके पशु का बॉडी वेट 450 से 500 के बीच में है तो आप इसे 15 एम एल सबकट सिंगल डोज आपको यूज में लेनी है। जो Levamisole है ये इंजेक्शन आपको लगाना है। और साथ ही साथ आपको इंजेक्शन लेना है Doramectin, जिसके अंतर्गत साल्टो Doramectin, जिस प्रकार से जाइडस का है ड्यूरामेक्ट, तो ये Doramectin इंजेक्शन लेना है। इसकी डोज होती है 1 एम एल पर 50 के जी बॉडी वेट। यदि आपका जो 450 से 500 के जी बॉडी वेट जो लार्ज एनिमल्स होते हैं तो उसमें आप 10 एम एल इंट्रामस्कुलर या सबकट ये इंजेक्शन आपको यूज में लेना है। अब ये इंजेक्शन क्या है, Levamisole आप सिंगल डोज लगानी है, Doramectin की भी आपको सिंगल डोज लगानी है। और फिर यदि उसमें चकते रह जाते हैं तो आप उसे 7 दिन बाद यानी 7 डे बाद आप इसे एक डोज और रिपीट कर सकते हैं।
इसी प्रकार आपको इंजेक्शन लेना है, जो ये इंजेक्शन लेने हैं जो मैंने ये बताए हैं सभी के सभी इंजेक्शन फर्स्ट डोज है, यानी फर्स्ट दिन का ट्रीटमेंट क्या होगा, इंटासेप Ceftriaxone होगा फर्स्ट दिन का ट्रीटमेंट, आइसोफ्लूड इंजेक्शन होगा, इंजेक्शन सीपीएम होगा, Levamisole होगा और Doramectin होगा। ये फर्स्ट दिन का ट्रीटमेंट है, यानी पहले दिन का ये आपको ट्रीटमेंट करना है। अब इस रोग के अंतर्गत आपको लगातार तीन से चार दिन ट्रीटमेंट करना ही करना पड़ेगा, तब जाके आपके पशुओं को जो ऊपर गांठें हैं, दानेदार हो रहे हैं, जाके आराम आएगा। अब दूसरे दिन आपको क्या ट्रीटमेंट करना है, इंजेक्शन इंटासेप लेना है आपको, आइसोफ्लूड लेना है और इसमें इंजेक्शन बाद में मेग्लूडाइन इंक्लूड कर देना है, मेग्लूडाइन जिसके अंतर्गत साल्ट आता है Flunixin meglumine. ये बड़े पशुओं के अंतर्गत जैसे जिनका बॉडी वेट साढ़े चार सौ से पाँच सौ के जी बॉडी वेट है, उसे आप पंद्रह एम एल इंट्रामस्कुलर या इंट्रावेनस आप यूज में ले सकते हैं। और जैसे छोटे भेड़ बकरियां या काल्प हैं तो उसके अंतर्गत आपको तीन से पाँच एम एल। और इसके बारे में मेरे चैनल पर एक वीडियो बनाया हुआ है कि ये इंजेक्शन का क्या काम है और इसके बारे में डिटेल से आप मेरी वीडियो देख सकते हैं। ये दूसरे दिन का ट्रीटमेंट है और उसमें सीपीएम। अब दूसरे दिन में आप न Levamisole यूज में लेनी है न Doramectin, ये दोनों इंजेक्शन आपको हटा देने हैं। अब तीसरे दिन आपको ये ट्रीटमेंट जो मैंने बताया यही करना है, सेम टू सेम जो ये इंजेक्शन है ये ट्रीटमेंट। और चौथे दिन भी यही ट्रीटमेंट करना है यदि आराम नहीं मिले तो। सेम टू सेम यही डोज रखनी है, सिर्फ Levamisole और Doramectin इंजेक्शन की एक सिंगल ही डोज आप उस पशु को लगा सकते हैं। ये ट्रीटमेंट यदि आप अपने पशुओं पर करेंगे, जो Lumpy Skin Disease है उस पर आपके पशुओं को हंड्रेड परसेंट आपके पशुओं को रिजल्ट मिलेगा। आपके पशुओं का धीरे धीरे जो जो आपके पशु दानेदार हैं, जो गांठे से बन रही हैं पूरी बॉडी के अंदर का चकते हैं, वो धीरे धीरे चले जाएंगे, क्योंकि एक तरह का एक स्किन डिजीज़ है तो इसमें थोड़ा समय लगता है। ये बात आप जरूर ध्यान रखें। और ये सभी के सभी जो इंजेक्शन है ये प्रेगनेंसी सेफ हैं। एक बात और बता दूं, बहुत से कमेंट्स आएंगे कि जो ट्रीटमेंट है ये प्रेगनेंसी सेफ है यानी प्रेगनेंसी सेफ है, यानी ये प्रेग्नेंट पशुओं को भी आप ये ट्रीटमेंट आप कर सकते हैं। जो ये इंजेक्शन है ये सिर्फ और सिर्फ आप पशु चिकित्सक है उनकी देखरेख में ही आपको उपयोग में लेने हैं। यदि आपको Lumpy Skin Disease पर यदि मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो नीचे जाके आप कमेंट में लिखें और मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ और मेरे जितने भी वेटरनरी स्टूडेंट हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सके शेयर भी करें और इस वीडियो को आप लाइक भी करें। आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए हर समय ऐसे लाता रहूँगा। यदि आप मेरी वीडियो देख ही रहे हैं तो आप मेरे चैनल को जो लाल वाला बटन आपको दिख रहा है उसको दबाएं, यानी सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि इस चैनल पर आपको अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आपको हर समय ऐसे ही मिलती रहेंगी। आप यदि इस चैनल पर और भी अच्छी से अच्छी वीडियो देखना चाहते हैं तो जितना हो सके आप इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब हो सके उतना करें।
इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।